सारे दलदल में द, सारे दलों में दलदल है, निर्दलीय सबसे बढ़िया है, कुछ ऐसे ही डायलॉग कहा जाता है। तो निर्दलीय Pawan Singh, Santosh Renu, क्या कहेंगे?
देखिए, लोकतंत्र में सबको अधिकार दिया गया है, उसमें से एक अधिकार चुनाव लड़ने का भी है।
जी। जी।
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर द्वारा लिखित इस संविधान की यही तो खूबसूरती है,
जी।
जो भारतीय जनता पार्टी वाले लोग इतनी खूबसूरत संविधान को बर्बाद करना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं।
हम्म।
तो मेरी तरफ से शुभकामना रहेगी और हम जरूर चाहेंगे कि जिस प्रकार से वो एक कलाकार के रूप में बहुत नाम बनाया, बहुत नाम कमाया, हम चाहेंगे कि वो एक नेता के रूप में भी, एक समाज सेवक के रूप में भी अपनी एक पहचान बनाए और कलाकार के रूप में सितारा बनकर के आसमान में चमके, तो नेता बनकर बिल्कुल एक हर गरीब का भाई, हर गरीब का बेटा, हर गरीब का साथी, और बिल्कुल हम कह सके कि बरगद के जड़ के जैसा जमीन में अपने पाँव को मजबूती से बनाए रखे।
हम्म। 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 आ, पर आपने कहा कि बरगद के जमीन के जितना जड़ है उतना पाँव मजबूत करना पड़ेगा। तो Pawan Singh अभी तक ग्राउंड लेवल पे नहीं उतरे थे, मतलब कभी से क्या लग रहा है जिस तरीके का सर्वे आ रहा है, मैं जिस जिस तरीके का ओपिनियन पोल काराकाट में हो रहा है, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि भैया उनको प्रचार करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, <laughs> ऐसा लोग कह रहे हैं। यहाँ होता है कि एक यंगस्टर का होता है कि भैया 18 से 20-25 साल वाले लड़कों का इंटरव्यू होता है तो चलो भैया Pawan Singh के फैन है तो Pawan Singh को वोट देंगे। यहाँ पे 50 साल, 60 साल, 70 साल, 80 साल के बूढ़ों से भी पूछा जा रहा है कि भैया इस बार काराकाट में क्या होगा, तो सीधा एक ही नाम आ रहा है कि कुशवाहा गए जैसे के तैसे Pawan Singh ही आएंगे। क्या लग रहा है ये ओपिनियन पोल जो सर्वे दिख रहा है, जो लोकल रिपोर्टर जो काम कर रहे हैं, सेटिस्फाइड हैं इससे?
कितने लोगों का ये इंटरव्यू सुने होंगे आप? मुश्किल से दस हजार लोग, पाँच हजार लोग,
नहीं, ज्यादा ज्यादा, बहुत ज्यादा, लाखों।
बीस हजार लोग,
यहाँ पे काराकाट की बात करें, इंटरव्यू की बात करें तो पचासों यूट्यूब चैनल मार्केट में है और उन पे सभी पे व्यू Pawan Singh के ही नाम पर है। Pawan Singh पे ही यंगस्टर के साथ साथ सारे चीजों पे व्यू आ रहा है। तो मूड कहीं ना कहीं जो ओपिनियन पोल में आ रहा है वो Pawan Singh की तरफ गिर रहा है।
मान लीजिए कि एक लाख लोग बोले होंगे।
हम्म।
काराकाट लोकसभा क्षेत्र की जो आबादी है वो लगभग अठारह लाख के आसपास है।
हम्म।
तो यूट्यूब फेसबुक की जो दुनिया है,
हम्म।
उस दुनिया से आप मनोबल हासिल कीजिए, एनर्जी लीजिए और उस एनर्जी को धरातल पे उतर करके पुनः उसी सम्मानित जनता के
हम्म। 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 हम्म।
अंदर समाहित कीजिए।
हम्म।
उनके बीच जाने में आप अगर इन इसी एनर्जी का यूज़ करते हैं तो आपके लिए बेनिफिशियल हो सकता है।
हम्म। हम्म।
अगर सिर्फ़ यूट्यूब पे, फेसबुक पे सुन करके आप घर में अगर ख्याली पुलाव पका लिए तो फिर ऐसे नहीं होगा ना।
हम्म। हम्म।
ठीक है, अच्छी बात है, लोग चाहते हैं कि अगर आप सांसद बने तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है ना।
हम्म।
जैसे मैं तो पहले ही दिन बोला था कि जिस दिन मैंने सुना था कि Pawan Singh जी Karakat से चुनाव लड़ने की प्लानिंग किए हैं, घोषणा किए हैं, तो मैंने उसी दिन कहा था कि उपेंद्र कुशवाहा जी अब चले गए, उपेंद्र कुशवाहा जी स्टेडियम से बा, बाहर हो गए, आउट हो गए।
हम्म। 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 हम्म।
अब पवेलियन में उपेंद्र कुशवाहा जी के जगह Pawan Singh आ गए और मैदान पे जबरदस्त प्रैक्टिस कर रहे हैं, बैटिंग कर रहे हैं राजा राम कुशवाहा जी, जो कि इंडिया महागठबंधन के प्रत्याशी हैं।
हम्म। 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 हम्म।
और रा, राजा राम कुशवाहा जी की प्रैक्टिस कोई आज की प्रैक्टिस नहीं है,
हम्म।
वो बहुत पहले से, छह महीना साल भर पहले से प्रैक्टिस कर रहे हैं और वो सौ के स्पीड में अपनी रेस को बनाए हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब जब Pawan Singh जी को उतरना है तो फिर समय तो बहुत कम है ना, फिर इसके लिए इनको तीन सौ साढ़े तीन सौ के रेस में दौड़ना होगा और उसमें भी बैलेंस बना के दौड़ना होगा ताकि एक्सीडेंट ना हो जाए।
हम्म। हम्म। आपने फिर फिर वो डायलॉग नहीं सुना है कि Pawan Singh हूँ, जब वो आते हैं तो फिर हड़कंप आता है। तो वो सौ की रफ्तार में है तो Pawan Singh सीधे एक हजार की रफ्तार में आएँगे। हैं? कुशवाहा जी तो पहले ही थी और हैं, आप राजा राम जी की बात कर रहे हैं तो क्या मतलब साफ सीधा Pawan Singh हजार की स्पीड में आएँगे तो कहाँ रहेंगे आपके?
देखिए देखिए हड़कंप तो भाजपा वाले आते हैं तब मच जाता है, लोग भागने लगते हैं कि अरे भागो भागो भाजपा वाला आ गया, है ना।
हम्म।
एक सुपरस्टार के लिए ठीक है, आप आते हैं हड़कंप मचाते हैं, जो भी आपकी डायलॉग बाजी है अच्छी चीज़ है, एक होना चाहिए, एटीट्यूड होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर आप नेतागिरी में,
हम्म।
सोशल एक्टिविटीज में अगर आप आते हैं तो यहाँ पे प्रयास ये होनी चाहिए कि जहाँ पे हम पहुँच जाए वहाँ पे माहौल बिल्कुल शांत हो जाए।
हम्म। आपको नहीं लग रहा है कि आजकल नेताओं से ज्यादा क्रेज अभिनेताओं में ज्यादा दिख रहा है?
<laughs>
हैं? नेताओं में उतनी ज्यादा पब्लिसिटी नहीं है जितना अभिनेता में पब्लिसिटी है। हैं? जितने लोग नेता को देखने नहीं आते हैं उससे ज्यादा अभिनेता को देखने आते हैं। ये साबित हो रहा है पूरे पूरे इंडिया में, चाहे वो कांग्रेस में हो या बीजेपी हो या फिर आरजेडी में हो या जेडीयू, कहीं पे भी, अगर कोई सेलिब्रिटी कोई से भी किसी भी इंडस्ट्री का सेलिब्रिटी अगर किसी पार्टी से चुनाव लड़ता है तो वो क्रेज 90 परसेंट कन्वर्टेड होता है कि भाई ये क्लाइंट जीतेगा ये ये व्यक्तित्व जीतेगा। आपको ऐसा नहीं लग रहा?
देखिए ऐसा लग भी रहा है लग रहा है आप, आपने बिल्कुल सही बातें कही।
हम्म।
और इसके पीछे एक बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि पहले जो जैसे हम लाल बहादुर शास्त्री जी कर्पूरी ठाकुर जी लोहिया जी जॉर्ज फर्नांडिस जी अटल बिहारी वाजपेयी जी इन लोगों को जब हम लालू प्रसाद यादव जी इन लोगों को जब हम पढ़ते हैं तो पहले ये लोग साल के तीन सौ पैंसठ दिन
हम्म। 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 हम्म।
और पाँच साल में पूरे के पूरे साठ महीने
हम्म।
ये सोशल वर्क करते थे।
हम्म।
ये जमी पे होते थे लोगों के सुख दुख का भागीदार बनते थे।
हम्म। हम्म।
तो वो दौर अलग था।
हम्म।
उस दौर में नेता अभिनेता पे भारी हुआ करते थे।
हम्म।
लेकिन आज के डेट में आज के डेट में है क्या कि नेताजी के पास पैसा है कहीं से बिज़नेस किए उनके पास मोटा है गांधी बाबा अगर मजबूती के साथ हैं तो वो जाएँगे पैसा देंगे और टिकट ले लेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
ठीक है?
हम्म।
और उनको पाँच साल पब्लिक से कोई मतलब नहीं होता है।
हम्म।
कोई मतलब नहीं। उन्होंने कब पार्टी की सदस्यता लिया पार्टी के लिए क्या किया जनता के लिए क्या किया उनको कुछ मतलब नहीं होता। कहाँ से उठ के आएँगे कहाँ टिकट मिल जाएगा बस लक्ष्मी माता टाइट रहनी चाहिए।
हम्म।
वहीं उल्टी अभिनेताओं को अगर हम देखें तो वो पाँच साल तक
हम्म। हम्म।
जनता के बीच रहते हैं। चाहे वो क्यों ना अपनी कला के माध्यम से रहे स्टेज परफॉर्मेंस के माध्यम से रहे उसी दरमियान हो सकता है कहीं स्टेज परफॉर्मेंस किए उसी दौरान दो चार लोग को अगर ऐसा कुछ लगा तो उन्होंने कर भी दिया कुछ सहायता कर दिया।
हम्म।
और इसी वजह से अभिनेताओं के प्रति लोगों की सम्मान और विश्वास बढ़ता जा रहा है नेताओं की तुलना में।
हम्म। क्योंकि आप भी अभी नेता बनने में टाइम है इसलिए कह रहा हूँ। क्योंकि आप भी अंदर से अभिनेता ही हैं। अभी भी संतोष रेणु की पहली पहचान as a actor as a singer भीड़ और वहीं से लोग जानते हैं वहीं से आपका चीज़ें हुई है। तो क्या एक सीधा सीधी एक्टर एक एक्टर को जा रहा है सपोर्ट करने काराकाट में?
देखिए अभी आपने एक एक बातें कही कि हमारी पहचान कहीं ना कहीं गीत संगीत से ही है एक कलाकारी से ही है।
हम्म। हम्म।
हम इस नाते उन्हें शुभकामना दे सकते हैं।
हम्म।
क्योंकि क्या है कि आज एक नेता कहिए या समाज सेवी कहिए, जो भी कहिए, इस रूप में अगर दो लोग मुझे जानते हैं, दो चार लोग मुझे जानते हैं, तो कहीं ना कहीं इसमें किसी नेता या किसी पार्टी का देन नहीं है, हमारे समाज का देन है, उन समाज के लोगों का देन है जो दिन रात हमारे लिए चिंतित रहते हैं, जो दिन रात हमारे लिए शुभकामना करते रहते हैं, आशीर्वाद देते रहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम कभी भी कोई भी काम करते हैं, कोई भी काम करते हैं, अगर मैं किसी पार्टी का अगर सक्रिय सदस्य हो जाता हूं तब तो खैर पार्टी का एक धर्म होता है, पार्टी का प्रोटोकॉल होता है, उसमें मैं, मैं बंध जाता, बट अभी मैं किसी पार्टी से जुड़ा हुआ नहीं हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाँ, मेरी खानदानी पार्टी हम कह सकते हैं आरजेडी है।
हम्म।
लालू प्रसाद यादव जी को अपना भगवान मानता हूँ और इसीलिए आप देखते होंगे कि कभी-कभी हम आरजेडी का भी गमछा या आरजेडी का झंडा या अभी भी देखिए ना आरजेडी का जो है ना ब्रेसलेट हम पहने हुए हैं।
हम्म। हम्म।
तो अभी जो Pawan Singh जी के लिए प्रचार की आपने बातें कही, तो Pawan Singh जी को इसके लिए अगर Pawan Singh जी चाहते हैं कि Santosh Renu Yadav जी प्रचार में आए, तो इसके लिए Pawan Singh जी को हमारे समाज के लोगों से आदेश दिलवाना होगा।
हम्म। हम्म।
हमारे समाज के लोग जहां बोलेंगे वहां Santosh Renu खड़ा रहता है।
यादव समाज के लोग तो सीधा सीधी Pawan Singh को सर आंखों में बैठाते हैं, गाना हिट कराते हैं, जो भी गाना देखिए यह सुपर डुपर हिट है। लड़ते अलग है, ठीक है, वो गाने की लड़ाई जब, लेकिन जब यादव समाज के गढ़ में यदि Pawan Singh खड़ा होते तो वहां पे एक ही चीज होता है, पवनवा। तो यादव समाज तो खड़ा है Pawan Singh के साथ।
देखिए, मैं आपको एक बात कह दूं
हम्म।
कि अगर यादव समाज के लोग Pawan Singh जी के साथ खड़े हैं तो आप इतना जानिए, यादव वहीं खड़े होते हैं जहां मैटर कुछ बड़े होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर खड़े हो गए
हम्म।
तो फिर आपको झुकने नहीं देंगे।
मैटर बड़ा है
तो वही है, हम हमारे समाज का दिल जीते, हमारे समाज का दिल जीते।
वोट दिलवाइएगा यादव समाज का।
हम तो कह रहे हैं कि समाज के लोग हमारे गार्जियन हैं, हम समाज के आदेश का पालन करते हैं,
हम्म। हम्म।
समाज के आदेश का हम इंतजार करते रहते हैं।
हम्म।
हम समाज को आदेश नहीं कर सकते, इतनी हमारी औकात नहीं है, इतनी हमारी हैसियत नहीं है और इतनी कभी हैसियत बनानी भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
समाज के लोग हमारे लिए भगवान हैं। एक चना बेचने वाला संतोष को उन्होंने Santosh Renu Yadav बनाया और एक बेटे के रूप में, एक भाई के रूप में उन्होंने इतना प्यार आशीर्वाद दिया, दिल से अपनाया मुझे, अपनी गोद में मुझे खिलाया।
हम्म। हम्म।
कहीं भी जाते हैं, किसी भी घर में जाते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे ये हमारा ही आंगन है, हमारा घर है।
हम्म। हम्म।
इतना प्यार आशीर्वाद, इतना हक उन्होंने दिया, इतना अधिकार दिया, तो उनको हम आदेश नहीं कर सकते, आदेश नहीं दे सकते। हम उनसे आदेश प्राप्त करते हैं और उनके इच्छा अनुसार, समाज की इच्छा अनुसार हम चलने का प्रयास करते हैं।
हम्म।